हेलो दोस्तों, welcome to dsd cars। और भाई आज के video में आपके सामने है the all new Maruti Grand Vitara 2022 और grand vitara mid size SUV के सेगमेंट में काफी धूम मचा रही है। ये आप लोगों ने पिछले कुछ दिनों में देख लिया होगा। grand vitara का जो डेल्टा वेरिएंट है वो आप लोगों के सामने है। कितना क्या वैल्यू फॉर मनी है, क्या फीचर्स आपको मिलते हैं, grand vitara sigma base model या फिर डेल्टा वेरिएंट कौन सा लेना आपके लिए ज्यादा वैल्यू फॉर मनी हो सकता है, वो बात भी आज के video में करेंगे। सबसे पहले बात करें फीचर्स की तो एलईडी डीआरएल्स कम टर्न इंडिकेटर्स आपको मिल जाते हैं, हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलाइट आपको यहाँ पे मिल जाती है, सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाती है और क्रोम फिनिश की सराउंडिंग के साथ में जो पियानो ब्लैक कलर की ग्रिल है वो आपको मिलती है। और काफी अट्रैक्टिव जो लुक है गाड़ी का फ्रंट से वो देखने में लगता है। फ्रंट और साइड का जो कंबाइंड लुक है वो यहां से आप देख सकते हैं कि जबरदस्त लुक भाई इस गाड़ी की आती है। साइड में चलें तो 17 इंच के स्टील व्हील और व्हील कवर के साथ में जो टायर्स हैं वो गाड़ी में आपको मिलते हैं। ब्लैक कलर की क्लैडिंग गाड़ी के चारों तरफ आपको मिलती है। 210 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो गाड़ी में दी गई है। एबीएस, ईबीडी और ब्रेक असिस्ट के साथ में रियर में भी डिस्क और फ्रंट में भी जो डिस्क ब्रेक्स हैं वो भाई गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। बॉडी कलर में ही ओआरवीएम्स मिलते हैं और उन्हीं के ऊपर जो एलईडी टर्न इंडिकेटर्स हैं वो भाई प्लेस किए गए हैं। ए पिलर बॉडी कलर में, बी और सी दोनों ही पिलर्स चेस्ट ब्लैक टेप के साथ में आपको मिलते हैं और जो डोर हैंडल्स हैं वो भी बॉडी कलर में आपको मिलते हैं। साइड और रियर का जो कंबाइंड लुक है वो यहां से आप देख लीजिए कि कितनी जबरदस्त जो लुक है वो grand vitara की आती है। एलईडी में जो टेल लैंप्स हैं वो आपको गाड़ी में मिल जाते हैं और पूरी बैक में जो टेल लैंप्स हैं वो इस गाड़ी में दिए गए जो कि एक अट्रैक्टिव लुक आपको भाई दे सकते हैं। टर्न इंडिकेटर, बैक गियर की लाइट और जो रिफ्लेक्टर है वो यहाँ साइड में प्लेस किए गए हैं। पीछे चार पार्किंग सेंसर्स आपको बम्पर पे मिल जाते हैं और रियर स्किड प्लेट भी आपको भाई गाड़ी में मिल जाती है। और यहां आपको मिलता है रिवर्स कैमरा, स्मार्ट हाइब्रिड की जो टेक्नोलॉजी है वो इस गाड़ी में यूज की गई है, तो बढ़िया माइलेज आपको मिल जाती है। रियर डिफोगर्स आपको मिल जाते हैं, high mount stop lamp, rear spoiler और जो शार्क फिन एंटीना है वो भाई गाड़ी में आपको मिल जाता है। चाबी की बात करें तो लॉक और अनलॉक बटन के साथ में दो रिमोट कंट्रोल चाबियां आपको गाड़ी में मिल जाती है। रिक्वेस्टिंग सेंसर ड्राइवर और को ड्राइवर दोनों साइड के दरवाजों पर मिलता है, लेकिन लॉक अनलॉक करने पे जो ओआरवीएम्स है वो भाई फोल्ड अनफोल्ड नहीं होते हैं। अंदर चलें तो डुअल टोन का जो इंटीरियर है वो आपको दरवाजे पे मिलता है, ब्लैक एंड बोर्डेक्स कलर का। सिल्वर फिनिश का भी यूज किया गया है दरवाजे पे और क्रोम फिनिश के साथ में जो डोर हैंडल्स हैं वो आपको मिलते हैं। चारों ही पावर विंडोज मिलती है, driver window one touch down, one touch up और एंटी पिंच फीचर के साथ में आपको भाई गाड़ी में मिलती है। पावर फोल्डेबल ओआरवीएम्स दिए गए हैं, ये बटन दबा के आप ओआरवीएम।
को भाई फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं और पावर एडजस्ट आप ओआरवीएम्स को कर सकते हैं। सॉफ्ट पैड आपको मिलता है, बोतल होल्डर और जो स्पीकर है वो भाई दरवाजे पे आपको मिल जाता है। ड्राइवर सीट की बात करें तो आप बैक रेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं और जो हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन है वो भी गाड़ी में आपको मिल जाता है। सीट आगे पीछे आप कर सकते हैं। डुअल टोन में जो फैब्रिक सीट्स हैं वो गाड़ी में मिलती है और भारी भरकम सी ग्रिपेबल सीट मिलती है एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में। और ये है इस गाड़ी का डैशबोर्ड। डैशबोर्ड पे भी डुअल टोन का जो इंटीरियर है ब्लैक एंड बोर्डेक्स वो आपको मिलता है। ड्राइवर के राइट साइड में फ्यूल लिड और जो बोनट खोलने का लीवर है वो यहाँ नीचे दिया गया है। लाइट के कंट्रोल्स और स्टार्ट स्टॉप पुश बटन आपको भाई मिल जाता है। और भाई ये है गाड़ी का एमआईडी मीटर जो कि काफी बढ़िया लुक के साथ में आता है। स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, फ्यूल और टेम्परेचर आपको एनालॉग दिखता है और उसके अलावा बाकी की इंफॉर्मेशन आप डिजिटली देख सकते हैं। स्मार्ट वॉच आपको मिलती है, टॉर्क वगैरह, एसएल वगैरह, कब बैटरी काम कर रही है नहीं कर रही है, वो सारी इंफॉर्मेशंस एमआईडी में आपको डिजिटली दिख जाती हैं। Instant mileage, distance to empty वगैरह के जो फीचर्स हैं वो भी भाई गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। पैडल शिफ्टर्स भी आपको मिलते हैं क्योंकि ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है। साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग पे मिलते हैं और साथ ही साथ जो क्रूज कंट्रोल्स हैं वो भी भाई गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। ड्यूअल एयरबैग के साथ में गाड़ी आती है और स्टीयरिंग को आप टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों तरह से भाई एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये काफी बढ़िया फीचर आपको गाड़ी में मिल जाता है। सेंटर कंसोल पे चलें तो सात इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलता है चार स्पीकर के साथ में। Android Auto, Apple CarPlay, USB, Bluetooth जैसे जो फीचर्स हैं उनसे ये स्टीरियो कनेक्ट हो सकता है और साथ ही साथ सुजुकी कनेक्ट का जो फीचर है वो भाई गाड़ी में आपको मिल जाता है। सिल्वर फिनिश के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं और जो हैजार्ड स्विच है वो सेंटर में आप देख सकते हैं। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाता है गाड़ी में। आइडल स्टार्ट स्टॉप और जो ट्रैक्शन बटन है वो यहाँ नीचे दिए गए हैं। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट और जो यूएसबी पोर्ट है वो भी भाई आपको यहाँ नीचे मिल जाता है। छोटा मोटा सामान आप रख सकते हैं। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ये गाड़ी है तो गियर लीवर की जो लुक है वो भाई यहाँ से आप देख सकते हैं। सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है। दो कप होल्डर्स आपको मिल जाते हैं और adjustable centre armrest with storage भी इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। ये चीजें आपको Base Model में भी मिल जाती हैं, तो उस हिसाब से काफी बढ़िया फीचर्स आपको मिलते हैं। नॉर्मल ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट आपको मिलता है, manually adjustable day night IRVM आपको मिल जाता है। Push on push off function के साथ में जो कैबिन लाइट है वो मिलती है और वैनिटी मिरर आपको फ्लिप कवर के साथ में दोनों ही सनवाइजर्स के ऊपर भाई मिल जाता है। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं और पीछे वाले दरवाजों पे जो रीडिंग लैंप है वो भी आपको मिल जाता है और पीछे कैबिन में कोई भी दूसरी लाइट भाई आपको नहीं मिलती है। ये था इस गाड़ी का फ्रंट कैबिन। अब चलते हैं रियर में, तो रियर दरवाजे पे भी डुअल टोन का interior, silver finish, chrome finish का यूज किया गया है। पावर विंडो का कंट्रोल, सॉफ्ट पैड आपको मिल जाती है। बोतल होल्डर और जो स्पीकर है वो दरवाजे पे भाई दिए गए हैं। और ये है इस गाड़ी की रियर सिटिंग, तो रियर सिटिंग काफी कमाल की है, पूरा स्पेस आपको मिलता है और फीचर्स भी भाई जबरदस्त आपको मिलते हैं। तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाते हैं और centre armrest with cup holder भी इस गाड़ी में भाई आपको मिल जाता है।
60-40 स्प्लिट सीट मिल जाती है टू स्टेप एडजस्टमेंट के साथ में, जिसको कि रेकलाइन एंगल पे आप एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से भी जो बूट का एक्सेस है वो आप कर सकते हैं। रियर पार्सल ट्रे आपको मिल जाती है गाड़ी में। बैठ के देख लेते कि स्पेस कितना क्या मिलता है Maruti Grand vitara में, तो स्पेस भाई पूरा आपको मिलता है, कोई ऐसा इश्यू नहीं है। लेग रूम हो या थाई सपोर्ट हो, बढ़िया स्पेस आपको गाड़ी में मिलता है। और जो रियर एसी वेंट्स हैं वो भी आपको मिल जाते हैं। डेल्टा वेरिएंट है तो ए और सी टाइप का जो चार्जिंग पॉइंट है वो भी भाई आपको मिल जाता है। रियर सीट पे बैठने के बाद जो डैशबोर्ड की लुक है म्यूजिक सिस्टम के साथ में, वो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कैसे क्या लगती है। एक और स्पेशल फीचर आपको दिखाता हूं कि जो ये बेल्ट है उसका एंगल आप देख लीजिए कि कहां से लेकर कहां पे जो बेल्ट है बीच वाले आदमी के लिए वो भाई यहाँ पे दी गई है, तो ये भी काफी अच्छी चीज यहाँ पे लगी मुझे। बूट की बात करें तो रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में पावर बूट आपको मिल जाता है। 400 लीटर का जो बूट स्पेस है वो grand vitara में आपको मिलता है। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट और जो बूट लाइट है वो आपको भाई गाड़ी में मिल जाती है। दोनों कोनों में जो स्पेस है वो भी आपको मिलता है और बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 17 इंच का स्पेयर व्हील जो कि ब्लैक कलर का स्टील रिम है और साइज में बाकी के टायर्स के जैसा ही आपको मिलता है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के हार्ट यानी कि इंजन के बारे में। तो Maruti Grand vitara के डेल्टा वेरिएंट में चौदह सौ बासठ सीसी, एक सौ दो बी एच पी, एक सौ छत्तीस एन एम टॉर्क और बीस पॉइंट अट्ठावन किलोमीटर पर लीटर के माइलेज के साथ में four cylinder 1.5 litre smart hybrid petrol engine दिया गया है, जो कि भाई बढ़िया पावर इस गाड़ी को दे देता है। प्राइसिंग की बात करें तो डेल्टा में आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों तरह के ट्रांसमिशन मिल जाते हैं। मैनुअल ट्रांसमिशन के प्राइस की अगर मैं बात करूं तो वो है एक्स शोरूम ग्यारह लाख नब्बे हज़ार रुपये और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग तेरह लाख पिचासी हज़ार रुपये की। वहीं अगर आप ऑटोमेटिक वेरिएंट लेते हैं डेल्टा का, जो कि आपकी आंखों के सामने है, उसकी जो एक शोरूम कीमत है वो है तेरह लाख चालीस हज़ार रुपये और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ेगी लगभग पंद्रह लाख पचपन हज़ार रुपये की, यानी कि ऑटोमेटिक वेरिएंट मैनुअल से लगभग डेढ़ लाख रुपए आपको महंगा मिलता है। तो आप ऑटोमेटिक लें या मैनुअल लें, वो भाई आपकी रिक्वायरमेंट है, आपकी चॉइस है। लेकिन प्राइसिंग के हिसाब से सिग्मा वेरिएंट मुझे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा, क्योंकि डेल्टा वेरिएंट में जो ग्लो बॉक्स की लाइट है वो आपको एक्स्ट्रा मिलती है, फ्रंट फुटवेल लाइट आपको मिलती है, ट्रंक लाइट मिलती है, रियर चार्जिंग पोर्ट आपको मिल जाते हैं, स्मार्ट प्ले प्रो चार स्पीकर के साथ में आपको मिलता है, सुजुकी कनेक्ट के साथ में रियर कैमरा आपको मिलता है, 12 वोल्ट का जो सॉकेट है वो आपको मिलता है और क्रूज कंट्रोल्स आपको मिलते हैं। तो जो फीचर्स आपको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग भाई एक लाख पैंसठ हजार रुपए मेरे हिसाब से तो ये फीचर्स वर्थ नहीं करते हैं। उसके अलावा अगर आप सिग्मा वेरिएंट लेते हैं और उसमें एसेसरीज लगवा लेते हैं तो वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन आपके लिए साबित हो सकता है। कंपनी रेट से भी अगर इन फीचर्स की प्राइस में लगाऊं तो लगभग पिचहत्तर हज़ार आप मान लो, अस्सी हज़ार मान लो, फिर भी अस्सी हज़ार रुपये कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि कहाँ गए नहीं गए, समझ में शायद आपको नहीं आएगा। फिर भी जिस भाई को कंपनी फिटेड एसेसरीज चाहिए, क्रूज कंट्रोल वगैरह चाहिए, तो वो भाई डेल्टा वेरिएंट की तरफ जा सकता है।
पैसे आपके हैं, चॉइस आपकी है। मेरी तरफ से सिग्मा जो वेरिएंट है वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी कहीं ना कहीं आपके लिए साबित हो सकता है। तो भाई यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।